देखिए, जीवन में हानि लाभ हार जीत तो चलती रहेगी, लेकिन अपने हौसले को और खुद पे भरोसे को कम मत होने देना। नमस्कार दोस्तों, आज है 12 सितंबर का दिन और आज के वीडियो में टोटल नौ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जो कि आपकी सभी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी आपको जो है इस वीडियो के PDF के लिए मिल जाएगी। साथ में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अर्धवार्षिकांक, वार्षिकांक और मंथली करंट अफेयर के सारे PDF के लिए मिल जाएगी। तो वहाँ पे जाकर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लीजिए। और जो लोग वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य ने residents safety and security act नाम का एक बहुउद्देशीय ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है? तो देखिए, इसे residents safety and security act नाम के एक बहुउद्देशीय ऑनलाइन पोर्टल को लॉन्च किया है मेघालय राज्य ने। और देखिए, आपको बता दूं, जो आपका ये resident safety and security act है, ये बहुउद्देशीय ऑनलाइन पोर्टल जो है डिजिटलीकरण प्रक्रिया को पूरे मेघालय में 6000 से अधिक गांवों और इलाकों को ऑनलाइन प्रणाली से जोड़ेगा। तो इसको याद रखिएगा। और देखिए, मेघालय राज्य जो है इसकी राजधानी क्या है? शिलोंग है। और मेघालय के जो राज्यपाल हैं वर्तमान में, इनका नाम है सत्यपाल मलिक। और मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा जी हैं। मेघालय की जनसंख्या दो हज़ार बारह, दो हज़ार ग्यारह के आंकड़ों के अनुसार, जो कि 2012 में पब्लिश हुई थी, ये आपकी है 26.5 लाख। और देखिए, मेघालय की स्थापना हुई थी 21 जनवरी 1972 को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 2030 तक पूरे अफ्रीका में किस बीमारी के लिए एक टीका शामिल करने के लिए कुल डेढ़ बिलियन अमेरिकी डॉलर का अभियान शुरू किया? तो देखिए, ये बीमारी आपकी है बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस। देखिए, मेनिंजाइटिस क्या होता है? मेनिंजाइटिस एक गंभीर संक्रमण है जो कि मस्तिष्क यानी कि जो आपका ब्रेन होता है और रीढ़ की हड्डी के आसपास की सुरक्षात्मक परत को प्रभावित करता है। और जो आपका ये मेनिंजाइटिस बीमारी है, ये बैक्टीरिया के कारण भी होता है, वायरस के कारण भी होता है और फंगी के कारण भी होता है। लेकिन यहाँ पे जो अभियान चलाया जा रहा है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 2030 तक पूरे अफ्रीका में जो है एक टीका शामिल करके कुल 1.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर का जो है खर्च करने का जो ये प्रोग्राम रचा गया है, ये बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस के लिए है। तो फिर से सुनिए सरल शब्दों में कि डब्ल्यू एच ओ ने 2030 तक पूरे अफ्रीका में बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस बीमारी के लिए एक टीका शामिल करने के लिए कुल डेढ़ बिलियन अमेरिकी डॉलर का जो है एक अभियान शुरू किया है। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में पीएम मोदी ने और बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना ने किस स्थान पर मिलकर Maitri super thermal power project की यूनिट वन का अनावरण किया? देखिए, ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप अलग से कहीं नोट कर लीजिएगा।
देखिए ये प्लेस आपका है बागेरहाट, और जो आपका बागेरहाट है ये आपका बांग्लादेश में स्थित है, ठीक है। देखिए जो आपका ये Maitri super thermal power project है, इसका जो यूनिट वन लगाया गया हाल ही में, ये लगाया गया है बांग्लादेश के खुलना डिवीजन के बागेरहाट जिले के रामपाल में, ठीक है। और देखिए 1320 मेगावाट की ये परियोजना है। 1320 मेगावाट के कोयले से चलने वाले इस बिजली संयंत्र की स्थापना लगभग दो बिलियन डॉलर की लागत से की जा रही है और ये परियोजना भारत की रियायती वित्त पोषण योजना के तहत विकसित की जा रही है और इससे बांग्लादेश के राष्ट्रीय ग्रिड में 1320 मेगावाट क्षमता जुड़ जाएगी और इसे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी कि भेल के द्वारा Bangladesh India friendship power company private limited के लिए बनाया जा रहा है। और देखिए इस सुपर थर्मल पावर प्लांट की जो पहली इकाई है ये अक्टूबर की शुरुआत में वाणिज्यिक परिचालन में आ जाएगी और बांग्लादेश भारत बिजली क्षेत्र में बढ़ते सहयोग में एक बड़ी सफलता होगी, तो इसको याद रखिएगा। अगला है कि किस तिथि को ई मोबिलिटी के उत्सव को चिन्हित करने के लिए हर साल विश्व ईवी दिवस मनाया जाता है। तो देखिए विश्व ईवी दिवस यानी कि विश्व इलेक्ट्रिक व्हीकल्स दिवस को हम मनाते हैं 9 सितंबर को हर साल। देखिए जो आपका विश्व इलेक्ट्रिक व्हीकल्स दिवस है ये ये पहल जो है sustainability media company green dot TV के द्वारा बनाई गई थी। और देखिए विश्व ईवी दिवस का जो पहला संस्करण है ये 2020 में मनाया गया था। और आपको बता दूं जो आपका इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है इसके निर्माण में दुनिया में सबसे आगे कौन है? चीन है, ठीक है। तो चीन दुनिया भर में सबसे बड़ा ईवी बाजार है और चीन के अलावा भारत ऑटोमोटिव कंपनियों के लिए सब अगले पसंदीदा गंतव्य के रूप में उभर रहा है। और देखिए वर्तमान में भारत का जो ऑटोमोटिव उद्योग है ये दुनिया भर में पांचवा सबसे बड़ा है और 2030 तक ये तीसरा सबसे बड़ा बनने के लिए तैयार है। तो ये आंकड़े बहुत ही खास होते हैं जो मैं आपको देता हूँ, बहुत मेहनत करके इसको इकट्ठा करना पड़ता है, इसको नोट कर लिया कीजिए, ये सारी चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती हैं। अगला है कि हाल ही में किस स्थान पर डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation और सेना ने मिलकर सरफेस टू एयर मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। तो देखिए डीआरडीओ और इंडियन आर्मी ने मिलकर ओडिशा के चांदीपुर में सरफेस टू एयर मिसाइल का भी हाल ही में सफलतापूर्वक परीक्षण किया। देखिए जो भारत का रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन है इसने बताया कि इस मिसाइल प्रणाली को छह परी के छह परीक्षण जो है ये सफलतापूर्वक किए जा चुके हैं। तो लगातार इसके जो है छह परीक्षण कंप्लीट हो चुके हैं। अब ये फाइनली जो है इंडियन आर्मी को सौंपने के लिए तैयार हो चुका है। देखिए इस मिसाइल प्रणाली में जो है यानी कि जो आपका ये सरफेस टू एयर मिसाइल है तो इस मिसाइल प्रणाली में सभी स्वदेशी उपकरण लगे हैं, जिसमें स्वदेशी रेडियो फ्रिक्वेंसी वाला मिसाइल, सचल लॉन्चर, पूरी तरह स्वचालित कमान और नियंत्रण प्रणाली तथा निगरानी राडार इसमें शामिल है। और देखिए डीआरडीओ के बयान में बताया गया कि ये प्रणाली अब इंडियन आर्मी के बेड़े में शामिल होने के लिए तैयार है। तो याद रखिएगा डीआरडीओ और आर्मी ने मिलकर अभी हाल ही में ओडिशा के चांदीपुर में सरफेस टू एयर मिसाइल का छठवां परीक्षण किया था। अगला कि हाल ही में निक्षय 2.0 पोर्टल लॉन्च किया गया, ये भी, किस बीमारी से संबंधित वेब पोर्टल है? तो देखिए जो आपका निक्षय 2.0 पोर्टल है ये क्षय रोग यानी कि टीबी से संबंधित है। देखिए टीबी मतलब ट्यूबरक्लोसिस, जिसको आप टीबी शॉर्ट में कहते हैं। टीबी बीमारी किस जीवाणु के कारण होती है, एग्जाम में बहुत पूछा गया है। तो देखिए एक बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु है जिसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो है ये टीबी काज करता है ह्यूमन बॉडी में। और टीबी से देखिए विशेषतः हमारा जो लंग्स यानी कि फेफड़ा होता है वही प्रभावित होता है, ठीक है। तो टीबी जो है ये किस अंग को प्रभावित करता है? फेफड़े को, लेकिन कभी-कभी लीवर वगैरह का भी टीबी हो जाता है। देखिए हाल ही में जो भारत के राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने इस अभियान जिसका नाम है निक्षय पोर्टल, तो निक्षय पोर्टल 2.0 को इन्होंने लॉन्च किया है। और देखिए जो आपका निक्षय 2.0 पोर्टल है ये टीबी वाले व्यक्तियों के लिए सामुदायिक समर्थन के लिए एक डिजिटल मंच है और ये तपेदिक यानी कि टीबी के रोगियों के उपचार के परिणाम में सुधार के लिए अतिरिक्त रोगी सहायता प्रदान करता है। और देखिए केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने 2025 तक तपेदिक यानी कि ट्यूबरक्लोसिस के उन्मूलन का लक्ष्य रखा है। सातवां प्रश्न की हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने किस राज्य के लिए नई तटीय क्षेत्र प्रबंधन योजना यानी कि new coastal zone management plan को मंजूरी दी है? तो देखिए ये राज्य आपका कर्नाटक है। याद रखिएगा केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने कर्नाटका के लिए नई तटीय क्षेत्र प्रबंधन योजना यानी कि new coastal zone management plan को हाल ही में मंजूरी दी। और देखिए अभी हाल ही में पीएम मोदी ने कर्नाटक के गोल्ड फिंच शहर में जो है कुल अड़तीस सौ करोड़ रुपए के विभिन्न कार्यों की नींव रखी। और कर्नाटक दक्षिणी भारत का पहला राज्य है और देश में केवल दूसरा ऐसा राज्य है जिसने नई तटीय विनिमय क्षेत्र यानी कि कोस्टल रेगुलेटिंग जोन अधिसूचना के अनुसार योजना तैयार और अनुमोदित की है। और अगला प्रश्न कि हाल ही में किस देश में हुए जनमत संग्रह ने नए संविधान को खारिज कर दिया? देखिए चिली में जो है एक नया संविधान लागू होने वाला था, लेकिन जनमत संग्रह हुआ वहाँ पे, मतलब कि इस नए संविधान को लागू किया जाए या ना ना किया जाए। तो जब चीन की चिली की सरकार ने जो है जब वहाँ पे जनमत संग्रह कराया तो जनता ने इस चीज़ को नकार दिया कि हमें नया संविधान चाहिए, ठीक है। मामला क्या है? देखिए हाल ही में चिली में एक जनमत संग्रह ने पुराने चार्टर को एक नए प्रगतिशील संविधान के साथ बदलने के प्रस्ताव को खारिज कर दिया। और जो ये जनमत संग्रह हुआ था इसके परिणाम के अनुसार नए संविधान के प्रस्ताव के खिलाफ कुल इकसठ दशमलव नौ परसेंट मत प्राप्त हुए, जबकि अड़तीस दशमलव एक प्रतिशत लोगों ने जो है नए संविधान का समर्थन किया था। देखिए, नए संविधान में जनरल अगास्टो पिनोशे की तानाशाही के तहत लिखे गए 1980 के चार्टर को बदलने के लिए मसौदा तैयार किया गया था। चिली देश की बात करें तो देखिए, चिली जो है आपका साउथ अमेरिका में स्थित एक छोटा सा देश है और करेंसी कैपिटल इसकी है सेंटियागो और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं गैब्रियल बोरिक और करेंसी है चिली की चिलियन पेसो। अगला है कि सेमीकंडक्टर आपूर्ति में सुधार और त्योहारी मांग के चलते अगस्त 2022 में यात्री वाहनों की थोक बिक्री सालाना दर पर कितने परसेंट बढ़ी है? तो देखिए, जो अगस्त महीना भी बीता है, ठीक है, तो उसी का आंकड़ा है। सेमीकंडक्टर आपूर्ति में सुधार और त्योहारी मांग के चलते अगस्त 2022 में यात्री वाहनों की जो थोक बिक्री है ये सालाना आधार पर 21 परसेंट जो है ये बढ़ी है। और ये जानकारी वाहन बनाने वाली कंपनियों के संगठन society of Indian automobile manufacturers द्वारा जो है जारी आंकड़ों से मिली है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। तो आज का पहला प्रश्न है कि विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? आंसर बताइए, नहीं पता तो कल का वीडियो देख के उसको रिवाइज कर डालिएगा। दूसरा प्रश्न आपके लिए कि हर साल किस तिथि को हिमालय दिवस मनाते हैं, बताइए। और अगला कि हाल ही में किस देश के कप्तान एरोन फिंच ने वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, बताइए। चौथा प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेश में दो नए जिले सक्ती और मनेन्द्रगढ़ चीरा चिरमिरी भरतपुर का उद्घाटन किया, बताइए। और अगला है कि हाल ही में किस देश ने भारत के पूर्व नौसेना प्रमुख सुनील लांबा को मेधावी सेवा पदक से सम्मानित किया, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन अपडेट के सही उत्तरों की। देखिए, 9 सितंबर को हम मनाते हैं शिक्षा को हमले से बचाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। और जो आपका ब्रिटेन है, यहाँ की जो महारानी थी एलिजाबेथ द्वितीय, इनका निधन हो गया हाल ही में। और देखिए, अभी हाल ही में जो संयुक्त राष्ट्र का मानव विकास सूचकांक जारी किया गया, इसमें भारत को 132वें स्थान पर रखा गया है। और देखिए, मंगोलिया और जापान, देखिए सितंबर में भारत के रक्षा मंत्री जो है ये मंगोलिया और जापान की तीन दिवसीय यात्रा पर गए थे और मंगोलिया में एक जो है उनको घोड़ा गिफ्ट किया गया। इस न्यूज़ को थोड़ा सा परसों का वीडियो देख के रिवाइज कर डालिएगा। पांचवा था कि हाल ही में बिहार के किस जिले में पद्मश्री पुरस्कार विजेता के जो है पद्मश्री पुरस्कार विजेता कलाकार रामचंद्र मांझी का निधन हो गया। तो देखिए, रामचंद्र मांझी का जन्म हुआ था बिहार के सारण जिले में। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।